आज किस वीडियो की मात्यान से बात करेंगे आई हुए एक लेटेक न्यूस चे बारे में तो वीडियो को पूरा देखिएगा वीडियो थोरी लंबी हो सकती है कुछ इन्पोर्टन जान करी है तो चलिया ये शुरू करते हैं तो बात करेंगे सबसे पहले कारपलक साइको का जो है पैनल की बहाली को लेकर जो मांग अभी की जा रही है पठना के गर्दनी भाग में तो आप लोगों को बताना चाहूंगा जो भी छात्र करनों हाँ पे भुख हर्ताल पे बैठे हुए हैं आज चोथा दिन हो गये हैं लेकिन जो दोस्तों अभी कुछ छात्र जो है अभ को बताना चाहूंगा आजी की नीउज में आर्टिकल दिया गया है आप सभी लोगों को पता है इसमें क्या मेठर लिखा गया तो queste पहले बताना चाहूंगा जो अभी भुख हर्ताल जारी है इसको लेकर अभी तक सरकार की तरफ से अब तक कोई निन्र नहीं लिया गिया है, कोई भी ठोस आप संग्यान नहीं किया गिया है, तो इसी के दर्मियान आप लोग को बताना चाहूंगा, पूरी बात आप लोग को पता है, आज चार दिन से जो धरना किया जा रहा है, किसले क गर्दनी वाग इलाके से जहां पर भूख खरताला भी जारी है तो यह जो लेटर सेंड करके सरकार से मांग की जारी है कि चार दिनों से भूख पर बैठे हुए भाई लोग का जो हाला तहां पर गंबीर बनी हुई है लेकिन अभी तक कोई भी अधिकारी खाबाल लेने नहीं आई है आज जो है कुछ भाई को जो है हस्पताल में ले जाया गया है अब बताना चाहूंगा उनकी स्थिति जो नाजुक बनी हुई है अता ज लोग इस वीडियो को जरूर शेयर कीजिएगा ताकि जो भी धरना पर्दशन जो भी भुखरताल हो रही है वो जो है संपुन परिपुन हो और जो आगे निकल के आईगी आप लोग के साथ शेयर करते रहेंगे तो देख तेरी इस वीडियो तो आपका मांग क्या है आप क् ब्कूस के तहट कार पालक साय की वाली जिया कीगा उला कराती है इसी के संद्वर में ब्कार पाललक साय का पैनल बना बिहाद सतरकार ने जारी किया उसके बाद कुछ लोगों को पैनel से जो ऑन से ढानी के ऑब symmetric कराने के बा即这 वारी क्यृताद में ने फुरे धिहार के द्वारा पास किये लोग हैं, हम उसे एक जाम कंड़क्ट कराया, उसे पास किये लोग हैं, फिर हम कैसे दुसरे कमपणी के द्वारा बने मज़रूर बन जाएं, यह सुच्रे की बाद है, इसलिए सरकार देदम हमारा एक ही मांग है, कि PPSM के तहट जो मिदा सुची बनी है, वही मेदा सुची के द्वारा हमारा जो बहाली की परकिलिया है, उसे पर उसको बहाल किया जाएं, अभी आप देखरेंगे, हम गदली बाद घर्णा अस्थल पे, आज लगतार इसरे दिन आमरे अंसर पे बैठे हुए, यह हमारा तुसरा दिन है, लेकिन रकार का कोई बड दूर्पे, बिहार के शियम का आवास हैं, लेकिन बिहार का सियम इतने नींद में सोई हुए हैं, उनके नाक के नीचे छात्र अंदुलरत हैं, भूख अल्प है, लेकि उनका नींद तूट नहीं रहा है, तो हम चेता देना चाहते हैं, तक सरकार जब तक हमारे मेदा को से तब तक हमारा आपने लुक्तन से चालू रहेगा, जारी रहेगा, और हम लड़ेंगे, आप सरकार को चुकाएंगे, यह हमारा मुझसे मांगे, अकास करते हैं, पीचाराथ जोड़ेंगे. जी, मैं बिहार अभ्यच एनन्जा का नमश्कार सबस्य पहुतु हैं. दूसरी बात है, मैं आप सभी से नम्रण इब्योधन करना चाहता हूं. तो बिहार के जित जिले से हैं, इसे हर जिले से मेरा निब्यधन है, कि आप लोग कम से कम पहस्त रुपया सा योगरासी में दे र आज गोस में, क्योंकि यहां पे जो आपके भाई बंदू है, उनलों के पास पैसा समाप्त हो रहा है, इसलिए नीरज गुपता, जो छपड़ा के है, जपड़ा का एकाउंट है, उसमें आप लोग 500 रुपईया देने का कर्ष्ट करें, क्योंकि यहां के जो आपके भाई बं प्लीच, प्लीच, आप लोग कम से कम 500 रुपईया का सहता रासी राजकोस में दे, जो नीरज गुपता, शारन का जो एकाउंट नमबर है, उसमें, क्योंकि आप हम लोग उस च्छन में आचुके हैं, जिस च्छन में हम लोगों की विजय निये, और मैं आप लोगों से रहूंगा, लेकिन हम लोग जीत के ही जाएंगे, इसके लिए हम लोगों की जान ही क्यों न जाए, जो भी मेरे सदस हैं यहांपे, और आप लोगों से एक और नमड़ी बेदन है, कि आप लोग जहां तक आप लोग यथा सिगर भी यहांपे पहुँचने का कश्ट करें, क् अब सारे जगह यह बात पहल चुकी है, बरे से बरे पलाग हिकाई से ले करके, और हमारे मानमिये मुख्यमंत्री से तक पहुँच चुकी है, अब वो निरणायक छना चुका है, जिसमें हमें विजय मिलेगी, और उस विजय में आपका सहयोग, सहयोग जो अगर कुछ मिल है, आर्थिक सहयोग से ले करके, और आपका आना, अगर आप भी आ रहे हैं, तो इसमें हमसे, बहुत ही बहुत ही बड़ा मदब कर रहे हैं, मैं इतना ही कहते हुए अपने सुदों को बिराम देता हूँ.